Bigg Boss 13 episode 1 से मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। आज एपिसोड 30 Part 2 मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इससे पहले के एपिसोड्स अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट है SidnaazKhabrain, उसमें आपको सारे ही एपिसोड्स मिल जाएंगे और मैं इस वीडियो के एंड पर भी एंड स्क्रीन में प्लेलिस्ट ज़रूर लगा दूँगी, तो आप जाकर सारे ही एपिसोड ज़रूर देखिएगा। आज मैं एपिसोड 30 Part 2 स्टार्ट करने वाली हूँ, लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए। और गाइस अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। हमने देखा कि किस तरह से वाइल्ड कार्ड आए और वाइल्ड कार्ड कितनी स्ट्रेटजी के साथ आए, प्लानिंग के साथ आए, क्योंकि वो बाहर से सारे एपिसोड्स देख कर आ रहे हैं। अब सबके दिमाग में कुछ ना कुछ प्लानिंग है कि हमें कैसे गेम में आगे बढ़ना है, ये एडवांटेज उन लोगों को मिला है। और यहाँ पर Himanshi khurana की एंट्री होती है और ShehnaazGill किस तरह से टूटती हैं और Sidharth उन्हें कितने प्यार से संभाल लेते हैं, ये सब हमने देख चुके हैं गाइस पिछली वीडियोज़ में। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर ज़रूर देखिएगा मेरे चैनल पर। अब यहाँ पर होती है सुबह और मॉर्निंग सॉन्ग बजता है, सब डांस वांस करते हैं, लेकिन Shehnaaz का मूड ना अभी भी थोड़ा सा अपसेट ही है, क्योंकि जिस तरह से हिमांशी आई है एक नेगेटिव वाइब्स के साथ आई है और नेगेटिविटी घर में हो रही है। यहाँ पर हर जगह उसी कंट्रोवर्सी की बात हो रही है जिससे ShehnaazGill दूर हो जाना चाहती है। तो यहाँ पर Shehnaaz बहुत ज़्यादा अपसेट है, वो किसी से भी बात नहीं करना चाह रही है, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि जो उसके फ्रेंड्स हैं, जो उसकी टीम है, Sidharth, आरती और आसिम, वो अब सब चेंज हो रहे हैं धीरे धीरे, क्योंकि वाइल्ड कार्ड्स के साथ वो ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं और यहाँ पर Shehnaaz को इग्नोर कर रहे हैं, ऐसा Shehnaaz को लगता है। अब यहाँ पर Shehnaaz सुबह होती है और गार्डन एरिया की तरफ जाती जा रही होती है। अब यहाँ पर आरती उसे आवाज़ देती है, Shehnaaz ओए ओए ओए, कहाँ जा रही है Shehnaaz? लेकिन Shehnaaz कोई जवाब नहीं देती और वो बाहर आकर सोफे पर बैठ जाती है गार्डन एरिया में। तो आरती पीछा नहीं छोड़ती बाबा, वो उसके पीछे वहाँ भी आ जाती है। क्या हुआ तुझे, क्या हुआ, Shehnaaz से पूछती है। तो Shehnaaz कहती है वो तूने जो कल कपड़े वाली बात बोली ना स्विमिंग पूल के पास, मुझे वो हर्ट किया, मुझे नहीं अच्छा लगा। तो आरती कहती है तो मैं तो तेरे बारे में ही बोल रही थी, तेरी तारीफ़ कर रही थी, तेरे लिए अच्छा बोल रही थी और तू ऐसा कर रही है। तो Shehnaaz कहती है मुझे बात नहीं करनी, मुझे इरिटेशन हो रहा है, मुझे बात नहीं करनी और मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम सब अब चेंज हो रहे हो धीरे धीरे। तो यहाँ पर आरती की तो चिल्ला चिल्ला के बात करने की एक वजह ये भी है कि वो Sidharth को सुनाना चाहती है, क्योंकि Sidharth वहीं आगे ब्लू सोफे पर बैठा है वीवो वाले, तो वो चाहती है कि ये सारी कॉन्वर्सेशन की आवाज़ वहाँ तक जाए। और भैया इसका मन नहीं भरता, वो आती है और Sidharth के सामने सारी चीज़ें बोलती है कि ये मुझे ऐसे बोल रही है, ये बोल रही है कि तुम सब चेंज हो गए हो, सबके बारे में ऐसा बोल रही है कि वाइल्ड कार्ड आए तो तुम सब चेंज हो रहे हो। तो Sidharth यहाँ पर कहता है तो तू क्यों जा रही है उसके पास, क्यों बात कर रही है, उसने मना किया ना अभी बात मत कर मुझसे, तो तू क्यों जा रही है बात करने। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग Sidharth को मिसजज कर सकते हैं।
कि सिद्धार्थ ने शहनाज के लिए ऐसे क्यों बोला। लेकिन वो नहीं चाहता था सिद्धार्थ कि अभी शहनाज को कोई बहुत ज़्यादा इरिटेट करे, क्योंकि शहनाज का मूड ऑफ है, सिद्धार्थ को ये चीज़ बहुत अच्छे से पता है और वो बार बार मैं क्विट करूँगी, क्विट करूँगी, क्विट क्विट चल रहा है उसके माइंड में। तो सिद्धार्थ नहीं चाहता कि शहनाज और भी ज़्यादा इरिटेट हो इन लोगों की बातें सुन के और कुछ ऐसी बातें करे या कुछ ऐसी गलती ना कर दे। तो यहाँ पर सिद्धार्थ की कंसर्न है शहनाज के लिए, लेकिन अगर वो समझाता आरती को कि आरती उसको ऐसा मत कर, वो लो फील कर रही है, तो आरती कभी नहीं समझती। तो आरती को उसी की भाषा में समझाया सिद्धार्थ ने, तो क्यों जा रही है वहाँ पे, मत कर उससे बात, उसने मना किया ना। तो ये चीज़ लोगों को गलत लगी कि सिद्धार्थ ने ये शब्द यूज़ किए, लेकिन सिद्धार्थ ने क्यों ऐसा बोला ये चीज़ समझने के लिए ना बहुत सारी क्लिप्स देखनी पड़ती है। अब सिद्धार्थ जो लॉजिकली बातें करता है ना, अगर हम एक क्लिप देखकर और उसे डिकोड करेंगे तो हम नहीं समझ सकते कि सिद्धार्थ के दिल और दिमाग में इस वक्त क्या चल रहा है। पहले की बहुत सारी क्लिप्स देखनी पड़ती है और जो उसने बोला उसके बाद भी हमें बहुत सारा कुछ देखना होता है, तब समझ में आता है कि सिद्धार्थ ने अभी ऐसा क्यों कहा। तो सिद्धार्थ ना शहनाज के लिए बहुत बहुत ज़्यादा कंसर्न है इस समय, क्योंकि शहनाज जो फेस कर रही है ना, कहीं ना कहीं सिद्धार्थ भी उन चीज़ों को फेस कर चुका है। इस तरह से आर्टिकल्स आना और इस तरह से अपनी चीज़ें मीडिया में आना, ये सब चीज़ें सिद्धार्थ फेस कर चुका है, तो उसे पता है कि यार कैसा फील होता है। और रश्मि यहाँ पे थी तो कितना ज़्यादा मेंटली सिद्धार्थ को हर्ट करती थी, वो बार-बार वही वही चीज़ें दोहरा के मैं मुंह खोलूंगी तेरे लिए, ये सब बोलूँगी। तो सिद्धार्थ समझ पा रहा है अभी शहनाज की मेंटल स्थिति। तो जो रश्मि करती थी ना सिद्धार्थ के साथ, वही चीज़ें यहाँ पर हिमांशी करने की कोशिश कर रही है शहनाज के साथ। तो शहनाज भी बहुत मतलब कठिन दौर से इस समय गुजर रही है और सिद्धार्थ उसे इस तरह से सपोर्ट कर रहा है कि वो भले ही थोड़ा दूर है अभी, लेकिन सपोर्ट उसका शहनाज के साथ ही है। इसलिए आप प्लीज़ मिसजज मत कीजिए। और इन दोनों के बीच में जो थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है ना, वो तो घर वाले ही क्रिएट करते हैं, ये तो हम सब जानते हैं। इसके बाद किचन एरिया का सीन दिखाया जाता है। आरती ना बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में है इस वक्त। एक तो वो कैप्टन है, वो हर मुद्दे में घुस रही है और हर चीज़ का मुद्दा बना रही है। मतलब आरती सच में इरिटेट कर देती है इस हफ्ते, क्योंकि वो कैप्टन है और वो हर जगह मौजूद है यार। और वो उसने रश्मि और डेबोलिना को बीट करा है, वो आगे निकल गई, तो उसके सर पे ना ये कॉन्फिडेंस चढ़ के बोल रहा है, वो ओवर कॉन्फिडेंस में लदी हुई अलग ही नज़र आ रही है। और यहाँ पर वो पारस के साथ एक आर्ग्यूमेंट क्रिएट करती है, यहाँ पर रोटियों के लेके मुद्दा बनता है और बहुत बहुत ज़्यादा ये आर्ग्यूमेंट बढ़ जाता है, चिल्लम चिल्ली मतलब दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा होती है। वो दोनों ही एक दूसरे की औकात दिखाने पे तुल जाते हैं, दोनों ही झगड़ते हैं। लेकिन यहाँ पे ना बिग बॉस 13 में ये चीज़ है कि झगड़ा किसी के भी बीच हो, सिद्धार्थ को घसीटा जाता है उस झगड़े में।
सबको रहता है सिद्धार्थ को पोक करो, सिद्धार्थ को पोक करो, सिद्धार्थ झगड़ेगा लड़ेगा, तो इन सबको उस, उस चीज़ में फुटेज मिलेगी और सिद्धार्थ को लाना होता है सबको। और पारस भी यही करता है, रोटियों को लेके मुद्दा हो रहा है और वो सिद्धार्थ को बीच में लाता है कि तूने रोटी खाने से मना किया था या रोटी खाने के लिए बोला था इसलिए आटा कम पड़ गया और पता नहीं क्या क्या। तो सिद्धार्थ सुन के तो नहीं लेगा ना, उसे जवाब तो देना होगा अपनी चीज़ों को। तो झगड़ा वो इस तरीके से क्रिएट करते थे कि सिद्धार्थ को उसमें घसीटा जाए। तो यहाँ पे सबकी चाल नज़र आ रही है और सिद्धार्थ बहुत अच्छी तरीके से ना सबकी चाल समझता है। और यहाँ पे माहिरा मैडम भी कम नहीं है, उन्हें किचन की ड्यूटी मिली है और वो चॉपिंग की ड्यूटी दे दी है सिद्धार्थ को। और चॉपिंग के उसमें ना वो झगड़ा क्रिएट करती है। दो दिन से सिद्धार्थ देख रहा है और आज भी मतलब उसने चॉपिंग को लेकर मुद्दा क्रिएट किया। और जब चॉपिंग को लेके यहाँ पे मुद्दा होता है ना, उस समय आसिम भी यहीं होता है, हिमांशी भी होती है और आरती भी वहीं होती है। और इन सब की जो एक चाल है ना कि सिद्धार्थ से शहनाज को दूर कर देना ताकि हमारी टीम में से शहनाज निकल जाए और शहनाज को मतलब इग्नोर करना, शहनाज को लो फील कराना। यहाँ पे आसिम और हिमांशी भी मिल चुकी है इनके बीच में और आरती, इन सब की यही गंदी चाल है यार। और यहाँ पे ये चीज़ें साफ होती है। और जब ये चॉपिंग को लेकर मुद्दा बनता है तो आसिम भी बैठ जाता है फिर कटिंग करने और यहाँ पे हिमांशी भी बैठ जाती है। मुद्दा होने के बाद, पूरा झगड़ा होने के बाद, भाई झगड़ा होने से पहले तुम बैठ जाते सिद्धार्थ की हेल्प कराने, तो इतना ये मुद्दा क्रिएट ही नहीं होता ना। अब शहनाज नहा वहा के आती है, वो माहिरा को कहती है कि तू मुझे बोला कर, तुझे कुछ ऐसे लगे तो तू कटिंग के लिए मुझे बोला कर, मैं उनकी हेल्प करा दूंगी, तू उनको मत बोला कर, तू मुझे बोला कर। तो आरती बीच में कूदती है हेल्प कराने के लिए। तो यहाँ बैठे हैं दो दो तीन तीन लोग बैठे हैं, आसिम बैठे हैं, हिमांशी बैठे हैं। तो भाई जब ये मुद्दा हो रहा था तब आसिम और हिमांशी कहाँ थे? हिमांशी तो बाहर से देख के आई है कि चॉपिंग में किस तरह शहनाज हेल्प करती है, किस तरह से वो एंटरटेन करती, तो वो शहनाज को कॉपी करने की यहाँ पे कोशिश कर रही है। भाई उसकी ड्रेसिंग देख कर आई है, वो ड्रेसेस पहनने में भी शहनाज को कॉपी कर रही है, हर बात में वो शहनाज को कॉपी कर रही है। यहाँ पे चॉपिंग करने बैठ गई। तो भाई जब ये मुद्दा क्रिएट हो रहा था उससे पहले आके बैठ जाती। जब शहनाज नहा के आई, उसने माहिरा को बोला, उसके बाद आप कटिंग करने बैठे, ऐसा क्यों? तो यहाँ पे चालें चल रहे हैं यार, वो चालें साफ नज़र आ रही है। पूरा घर, पूरा घर बातें करता है तो सिर्फ सिद्धार्थ और शहनाज की करता है। चालें चली जाती है तो सिद्धार्थ शहनाज के खिलाफ चली जाती है और इन दोनों को एक दूसरे के खिलाफ भड़काया जाता है, इन दोनों के बीच में खाई बनाने की कोशिश की जाती है। पूरे घर में, पूरे घर में यही चालें चल रही है, क्योंकि सबको पता है यार कि सिद्धार्थ और शहनाज स्ट्रांग है। भाई इस गेम के हीरो हीरोइन तो हमारे सिडनाज ही है ना। ये चीज़ें बाहर बहुत अच्छी तरह से नज़र आ रही थी। और यहाँ पे आरती भी यार इनकी सगी नहीं है ना, आसिम इनका सगा है। ये लोग भी किस तरह से क्रिएट करते हैं चीज़ें, वो सब कुछ नज़र आ रही है।
Sidharth ये चीज़ें बहुत अच्छी तरह से देख रहे हैं कि यहाँ पे आखिर पक क्या रहा है। अब यहाँ पे आसिम कहते हैं कि मैं तो कराने के लिए बैठा हूँ हेल्प, मैं तो करा ही रहा था। और हिमांशी भी अपना मुंह खोलती है, भाई मैं तो एक घंटे से बोल रही हूँ कि लाओ मैं हेल्प करा दूँ, मैंने मायरा जी को भी बोला कि मुझे हेल्प करनी है। तो शहनाज को बहुत गुस्सा आता है। शहनाज कहती तो बैठे क्यों नहीं, पहले क्यों नहीं बैठे, जब ये मुद्दा क्रिएट होता है तो पहले क्यों नहीं करा, अब क्यों कराने बैठे हो। और भाई आरती और इसकी चाल देखो कि वो ये चीज़ भी बर्दाश्त नहीं करती कि Sidharth के साथ शहनाज बैठ के चॉपिंग कराए, इतनी जल्दी कूदती है ना बीच में, अरे हेल्प कराने के लिए तो हैं दो तीन लोग, बल्कि स्टार्टिंग से ही शहनाज ने हमेशा चॉपिंग में Sidharth की हेल्प कराई है, लेकिन अब आरती कैप्टन है तो शहनाज को कठिन ड्यूटी दे दी उसने बाथरूम की कि उसे वहीं बिजी कर दिया कि वो यहाँ आ ही नहीं पाए और Sidharth की हेल्प कर ही नहीं पाए। मतलब इन दोनों को साथ में चॉपिंग तक नहीं करने दे रहे ये लोग। आप सोच सकते हो कि किस तरह से वहां पे चालें चली जा रही थी। अब यहाँ पर होता है नॉमिनेशन का टास्क और यहाँ पर सबकी असलियत नजर आएगी, क्योंकि रीजन भी ये लोग इतने अजीब देंगे ना कि सबकी औकात यहाँ नॉमिनेशन टास्क में नजर आ जाएगी। अब यहाँ पे टास्क स्टार्ट होता है और हर बंदे को दो दो लोगों को नॉमिनेशन में डालना है। तो यहाँ पे जब पारस की बारी होती है तो वो शेफाली जरीवाला को करता है और वो हिमांशी को करता है नॉमिनेट। याद रखिए गाइस, वो हिमांशी को नॉमिनेट करता है क्योंकि उसे शहनाज को अपनी तरफ करना था। ये उसकी स्ट्रेटेजी है कि अगर मैं हिमांशी को करूँगा तो शहनाज मेरी तरफ आएगी या वो मेरी बातों से इन्फ्लुएंस होगी, तो उसने उसकी तरफ एक कदम और बढ़ा दिया। अब यहाँ पर Sidharth अरहान को करता है, केसारी को करता है, माहिरा जरीवाला को करती है, तहसीन पूनावाला को करता है, आसिम तहसीन पूनावाला को और अरहान को करता है। यहाँ पे शहनाज भाऊ को, जरीवाला को करती है, हिमांशी जो है पारस और शहनाज को करती है। आप देखिए गाइस, हिमांशी शहनाज को नॉमिनेट करती है। अब यहाँ पे शहनाज ने नहीं किया हिमांशी को, उसने भाऊ को जरीवाला को किया, लेकिन हिमांशी ने शहनाज को किया। अब जरीवाला का जब नंबर आता है तो वो शहनाज और पारस को करती है। अरहान Sidharth को करता है और आसिम के लिए बोलता है कि तू Sidharth की परछाई है। और जब Sidharth को करता है तो बोलता है कि शुक्ला मैं अकेला हूँ, मेरे साथ खेल, तू बहुत टीमें बना रहा है। तो Sidharth आता है अपनी स्टाइल में भाई, और Sidharth की स्टाइल में कहता है हाँ मैं खेल रहा हूँ, तुझे तेरे साथ भी खेलूंगा, तुझे जितना खेलना है खेल। तो अरहान कहता है भाई मैदान भी यही है, हथियार भी यही है। तो Sidharth का एपिक डायलॉग, जितने हथियार लाना है ला, जितना मैदान में आना है आ, और जिस जिस को लाना है और जिस जिस की बातें लानी है ला, समझाना समझाना, और मस्त डायलॉग बोलता है यहाँ पर Sidharth. फिर अरहान कहता है भाई मैं वन मैन आर्मी हूँ, वन मैन आर्मी। तो Sidharth कहता है तेरी आर्मी रख तेरे पास। और आसिम भी बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता है क्योंकि आसिम को उसने परछाई बोल दिया।
आसिम का ना ये ट्रिगर पॉइंट है, जब जब उसको चम्मच, चमचा, परछाई या सिद्धार्थ की बात पूंछ है या इस तरह की चीज़ें बोलते हैं ना, तो आसिम ट्रिगर होता है और आसिम फटता है। ये चीज़ें सबने इस, मतलब इसकी पकड़ रखी है कि आसिम को किस तरह से वो पोक करना है और लोग इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं। आसिम को जैसे ही उसने परछाई बोला सिद्धार्थ की, वो फटा, वो फटा और इस वजह से जिस वो फटा ना तो उस, उसको बहुत सारे लोगों ने और नॉमिनेट कर दिया, क्योंकि एक रीज़न के लिए आपको इतना भड़कना नहीं है नॉमिनेशन में। अब क्या होता है कि बिग बॉस अनाउंस करते हैं वो नाम जो कि नॉमिनेट हो चुके हैं और वो नाम है शेफाली, अरहान, तहसीन, सिद्धार्थ, माहिरा, आसिम और शहनाज। ये सारे ही लोग नॉमिनेट हो चुके हैं। अब आरती कैप्टन है तो उसको एक पावर मिलती है कि वो किसी एक बंदे को बचा सकती है और आरती यहाँ पर आसिम को बचाती है। याद रखिए गाइस, यहाँ पर आरती को एक मौका मिला है और वो आसिम को बचाती है। वो सिद्धार्थ को भी बचा सकती थी ना, सिद्धार्थ ने हमेशा उसकी हेल्प की है, पहले भी करता है और आगे भी करेगा, लेकिन वो आसिम का कर्ज यहाँ पर उतारती है क्योंकि रोज़ वाले टास्क में फ्लावर आसिम ने आरती को दिया, दोनों बार आरती को दिया, तो यहाँ पर आरती उसका नाम लेकर उसे सेव कर देती है। तो यहाँ पर इनकी टीम के अंदर भी एक टीम चली आ रही है जो यहाँ पर दिखती है। अब सिद्धार्थ को पता है कि आसिम ट्रिगर आउट होता है जब उसे परछाई या पूछ बोला जाता है, तो यहाँ पर इनके बाथरूम एरिया में एक कॉन्वर्सेशन दिखाई जाती है और सिद्धार्थ बोलते हैं कि यार उसे परछाई बोलने की क्या ज़रूरत थी, तूने ऐसा क्या काम किया और अभी तो हम दो दिन से साथ बैठ भी नहीं रहे हैं ज़्यादा, जब से नए लोग आए हैं सब अपना अपना अलग अलग बैठ रहे, फिर उसने ऐसा क्यों बोला, मतलब इनके बीच में ये कॉन्वर्सेशन चल रही होती है। तो आसिम बहुत अपनापन और दोस्ती यहाँ पर दिखाता है सिद्धार्थ को। वो कहता है यार हाँ हूँ भी तो क्या हुआ, तू बड़ा भाई है मेरा, बोलेगा तो मानूंगा। मतलब यहाँ पे आसिम और आरती की एक स्ट्रेटजी और है कि ये दिखाना कि हम तेरे बहुत लॉयल हैं, हम तेरे बहुत अपने हैं और शहनाज बिल्कुल तेरी अपनी नहीं है, वो तो ऐसी ही है, वो तो ऐसे ही करती है, उस पर तो तुम ट्रस्ट ही मत करो, हम तो पहले से ही जानते हैं कि वो ऐसी है, वो वैसी है। तो मतलब यार इन लोगों की ये स्ट्रेटेजी है, चाहे आरती जब भी बात करती है सिद्धार्थ से इसी तरह से बात करती है कि हाँ वो तो ऐसी है, हमें तो पता है कि वो उसमें बचपना नहीं है, तुम ही कहते हो कि उसमें ऐसा है ऐसा। तो ये आरती और आसिम की यही प्लानिंग है और सिद्धार्थ बहुत अच्छे से समझ पा रहा है कि ये लोग क्या चाहते हैं। तो ये सिद्धार्थ का जो मतलब गेम प्लान है ना, जो गेम खेलता है, माइंड गेम खेलता है सिद्धार्थ, वो चीज़ें यहाँ पर ऑब्जर्व कर रहा है और सिद्धार्थ बहुत अच्छे से अपने दिमाग में चीज़ों को समझ रहा है कि आखिर ऐसी चीज़ें क्या हो रही है और ये सब लोग क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। अब यहाँ पे पारस की गेम भी चल रही है क्योंकि पारस भी तो गेम ही खेलने आया ना, उसे भी सच्चे इमोशन से कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पर वो शेफाली जरीवाला को नॉमिनेट कर तो देता है, फिर आकर वो झप्पी वप्पी पाने लगता है, अरे तू मेरे ग्रुप, वो दूसरे ग्रुप में बैठती है, मेरे साथ नहीं बैठती ये वो। तो शेफाली उसकी शिकायत यहाँ पर आके करती है सिद्धार्थ से। मतलब हर इंसान डबल गेम खेल रहा है यार, डबल गेम, दो मुहा जिसे कहते हैं ना, सब चीज़ें वही हो रही है। वो सिद्धार्थ को बताती है और ये पारस मुझे बोल रहा है कि तू उस ग्रुप में बैठती है, तू उस ग्रुप में बैठती है।
मुझे
मैं कहाँ ग्रुप में बैठती हूँ, मैं तो सबके साथ बैठती हूँ, उधर बाहर भी हम सब बैठे थे, हम सब बैठे थे। तो सिद्धार्थ भी कहता है चल ठीक है। फिर वो कहती है कि शहनाज ने मुझे नॉमिनेट किया, मैं तो उसके लिए पूल में कूद गई। तो सिद्धार्थ उसे भी इग्नोर करता है। मतलब सिद्धार्थ को शहनाज की बात किसी के भी मुंह से नहीं सुनना, क्योंकि शहनाज से सिद्धार्थ को खुद जो बात करनी है करनी है। और सिद्धार्थ देख रहा है ना यार सबको कौन कितना पानी में। अब यहाँ पे सब लोग डाइनिंग टेबल पर बैठे होते हैं और अरहान को तो बस उलझना है सिद्धार्थ से। अरहान को ना बस चाहिए झगड़ा करने वाला मुद्दा बनाना है, मतलब उसे किसी ना किसी को पोक करना, उसको पता नहीं अंदर अंदर कुछ हो रहा है कि भाई मुझे झगड़ा करना है, झगड़ा करना है, मैं बिग, बिग बॉस में आया हूँ तो बस मुझे झगड़ कर ही दिखना है, फुटेज मुझे चिल्ला करके ही लेनी है। तो यहाँ अरहान बहुत पोक करता है सिद्धार्थ को, मतलब जनानी वनानी जाने क्या क्या बोलता है। बस उसे था कि मुझे सिद्धार्थ से झगड़ना है, मुझे सिद्धार्थ को पोक करना है। उसके बाद आसिम भी चालू हो जाता है बीच में, क्योंकि वो आसिम को भी बीच बीच में पोक कर रहा था। और फिर सिद्धार्थ से कहता है कि आप तो मुझे दस साल से जानते हैं। तो सिद्धार्थ कहता है मैं आपको दस साल से जानता हूँ, मैं आपको बिल्कुल नहीं जानता। तो फिर अरहान कहते हैं तो फिर आपको याद नहीं होगा। तो सिद्धार्थ कहता है तो फिर आप याद रखने लायक नहीं होंगे। तो यहाँ पर आसिम सिद्धार्थ से फिर बाहर बात करते हैं कि यार ये बार बार क्यों बोल रहा है, दस सालों से जानता है, दस सालों से जानता है। तो सिद्धार्थ बोलता है भाई मैं इसको नहीं जानता, बिल्कुल भी नहीं जानता, बस मैंने इसका एक आर्टिकल पढ़ा था बहुत पहले कि रश्मि और इसका कुछ अफेयर है, सिद्धार्थ बताता है। उसके बाद सिद्धार्थ बोलता है कि जब ये पहले दिन अंदर आया तो इसने मुझे बोला कि मैं तो तुम्हारी और रश्मि की दोस्ती कराने वाला था। तब मेरे माइंड में एकदम क्लिक किया कि भाई ये है कौन जो मेरी और रश्मि की दोस्ती कराना चाहता है। तब मुझे दिमाग में आ गया अच्छा मैंने वो आर्टिकल पढ़ा था और मैं इसको नहीं जानता हूँ। तो भाई अरहान भी एक गेम लेकर घुसा है अंदर, अरहान भी गेम खेलने के चक्कर में है। अब यहाँ पर दिखाया जाता है कि यार शहनाज नेशनल टेलीविज़न पर हिमांशी के मम्मी पापा को सॉरी बोलती, क्योंकि हिमांशी ने बोला कि तूने मेरे पेरेंट्स पे बोला, भाई पेरेंट्स पर तो हिमांशी भी गई, शहनाज के पापा को हिमांशी ने भी बोला, और मतलब हिमांशी की मम्मी ने उसे ये सिखा कर भेजा है कि वो मुझे सॉरी बोले, तुझे कसम है तू उससे बात मत करना। यार कैसी है हिमांशी की मम्मी, तो वही उसकी मम्मी के शायद गुण हिमांशी में आए होंगे जो वो इस तरह की चीज़ें कर रही है। लेकिन हमारी शहनाज जो बड़ों से माफ़ी मांगने में कतई नहीं शर्माती यार, चाहे नेशनल टेलीविज़न पर ही क्यों ना हो, इतने कैमरास के सामने ही क्यों ना हो, शहनाज कान पकड़ती है और हिमांशी की मम्मी को सॉरी बोलती है। वो कहती है हिमांशी की मम्मी को सॉरी, और मिलेंगे तो भी मैं सॉरी बोल दूंगी और आप मुझे छित्तर भी मार लेना, मैं छित्तर भी खा लूँगी। यार सच में ये दिल जीत जाती है लड़की, हर बार हमेशा हम सबके दिलों को जीत लेती है और ये हम सबके दिलों पर राज करने लायक है, क्योंकि मैंने आज तक नहीं देखा यार कि कोई सेलिब्रिटी कैमरास के सामने किसी को इस तरह से सॉरी बोल रहा हो, ये सिर्फ शहनाज ही कर सकती है।
इतनी डाउन टू अर्थ सिर्फ शहनाज ही हो सकती है और चीज़ों को इस तरह से लेट गो सिर्फ शहनाज ही कर सकती है, क्योंकि कंट्रोवर्सी तो यार पंजाब में हुई थी ना, लेकिन यहाँ पर पूरा इंडिया क्या विदेश में भी जो लोग देखते हैं बिग बॉस, उन सब के सामने शहनाज ने आकर सॉरी बोला यार, कान पकड़ के। मतलब क्या बोलूँ मैं, क्या बोलूँ, इतने लोगों के दिलों पर राज ऐसे ही तो नहीं करते ना हमारे Sidnaaz, कुछ तो उनमें खास है, इतना खास है, इतना खास है कि मतलब कभी-कभी बयां करने के लिए लफ्ज़ कम पड़ जाते हैं। आपका इस बारे में क्या कहना है गाइस, प्लीज़ मैं इस मोमेंट पर आपके कमेंट्स जानना चाहूँगी। comment में आके दिल खोल के शहनाज और सिद्धार्थ के बारे में बोलिएगा, बात करिएगा, अपने दिल की बात रखिएगा। अब शहनाज यहाँ पर गार्डन एरिया में होती है, अरहान भी बैठा होता है, पारस माहिरा भी वहाँ पर होते हैं और पारस फिर से शहनाज को सिद्धार्थ के खिलाफ भड़काना चालू करता है। उसका यार एक ही काम है, अब उसे लग रहा है कि मैंने तो इसका सपोर्ट कर दिया है, हिमांशी को नॉमिनेट कर दिया है, तो अब शहनाज मेरी हर बात मान लेगी, हर बात सुन लेगी और फिर से वो वही चीज़ें चालू करता है। वो कहता है कि तू है ना उनका फालतू में साथ देती है, वो लोग कभी तेरी फीलिंग्स नहीं समझते, तू क्यों ऐसा करती है, तो वो तो तुझे कभी सपोर्ट नहीं करते, वो हमेशा आरती को सपोर्ट करता है, अब नए लोग आ गए तो अब हिमांशी मिल गई उसको तो अब उसकी तरफ जा रहा है, वो कभी तुझे अपना नहीं समझता। ये सब सिद्धार्थ के खिलाफ यहाँ पे भड़काता है। लेकिन शहनाज कभी इस उसमें आती नहीं है और शहनाज का साफ तौर पे यही कहना होता है कि यार मैं वही करूँगी जो मुझे ठीक लगेगा। और इस समय मिसअंडरस्टैंडिंग है दोनों के बीच, क्योंकि घर वाले उसे और भी ज़्यादा क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे शहनाज वहाँ बैठी होती है, उसे भड़काया जा रहा है और सिद्धार्थ यहाँ बैठा होता है इन लोगों के साथ, वाइल्ड कार्ड जो आए हैं नए पुराने लोग, अब यहाँ पे वो सब चीज़ें चल रही है। तो शहनाज और सिद्धार्थ दोनों ही यार कहीं ना कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग हो चुकी है इन दोनों के बीच में और दोनों ही हर्ट हो रहे हैं अभी। अब सिद्धार्थ को ये था ना कि पता नहीं शहनाज उस समय बेड पर नहीं आई, उधर चली गई, तो क्या है इसके दिल में, अब वो क्या सोच रही हो। शहनाज को ऐसा लगता है कि यार अब नए लोग आ गए तो सिद्धार्थ उनका फ्रेंड बन गया, मुझे इग्नोर कर रहे, तो दोनों ही यार एक दूसरे से दूर होते जा रहे थे और दोनों को ही यार लोग छोड़ते ही नहीं है ना अकेला। इधर देखो तो सिद्धार्थ को घेरे रहते हैं लोग, उधर देखो तो शहनाज को कुछ लोग घेरे रहते हैं। बस सबकी प्लानिंग ये है कि दोनों को एक दूसरे से दूर रखना है, लेकिन वो लोग इन प्लानिंग्स में कभी कामयाब हो नहीं पाएंगे, है ना। लेकिन अभी शहनाज ना बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रही है, वो सिद्धार्थ से दूरी मतलब सहन नहीं कर पा रही। वहाँ पे सिद्धार्थ भी हर्ट हो रहा है, वो शहनाज को खुद से दूर नहीं जाने देना चाहता और यहाँ पर शहनाज भी सिद्धार्थ से दूर नहीं होना चाहती, क्योंकि कितने भी फ्रेंड हो यार, वो भले ही पारस और माहिरा के साथ वहाँ बैठ रही है, बात कर रही है, लेकिन वो बात करना चाहती किससे है? सिद्धार्थ से। उसे सिर्फ सिद्धार्थ का ही साथ चाहिए यार, उसे और कुछ नहीं चाहिए। और शहनाज अपने आंसू कैमरास में नहीं दिखाना चाहती ना, उसे सिंपतियाँ नहीं लेनी, उसे नहीं पसंद सिंपतियाँ लेना, तो वो क्विल्ट में अपना मुंह छुपाती है और यहाँ पर शहनाज इमोशनल हो जाती है। यहाँ पर शहनाज कहती है, वो बिग बॉस से बात कर रही होती है, वो कहती है मेरा मन नहीं लग रहा है यहाँ पे, मैं अकेली हो गई हूँ, मेरे फ्रेंड मेरी फीलिंग नहीं समझ रहे, मुझे सिद्धार्थ से बात करनी है। और सबको लगता है कि मैं एक्टिंग करती हूँ, ओवर एक्टिंग करती हूँ, मैं नहीं एक्टिंग करती, मैं ऐसे नहीं करती, मैं ऐसी ही हूँ। और मुझे यहाँ पे सब मतलबी लगते हैं, सारे लोग मतलबी लगते हैं, बस मुझे सिद्धार्थ से बात करनी है, मुझे सिद्धार्थ से बात करनी है। तो बहुत क्यूटली शहनाज अपने दिल की बात यहाँ बिग बॉस के सामने कहती है, मतलब उसे सिर्फ और सिर्फ सिद्धार्थ से बात करनी है। तो इनका कनेक्शन है यार, दिल से दिल का कनेक्शन है, तभी तो ये दोनों एक दूसरे के साथ ना होते हुए भी सिर्फ एक दूसरे के लिए ही सोचते हैं, एक दूसरे की ही बातें करते हैं। तो अब होगी अगली सुबह जहां पर हिमांशी का असली चेहरा सबको नजर आएगा, लेकिन वो सब बातें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी गाइज नेक्स्ट वीडियो में। तो आज ये वीडियो आपको कैसा लगा comment करके मुझे ज़रूर बताएगा, और इन मोमेंट्स पर मेरी डिकोडिंग अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएंगी जल्द से जल्द। और गाइज स्क्रीन पर आ रही वीडियोस को एंजॉय कीजिएगा। Thanks for watching guys.